नमस्कार दोस्तों, जैसा कि सभी को पता है कि पिछले दो महीने से शहीद स्मारक पर युवा धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। बड़े शर्म की बात है कि युवा आज अपनी आवाज़ भी नहीं उठा सकता। ऐसा ही कुछ आज हुआ है। मुख्यमंत्री जी के पृथक गांव अटारी से भरतपुर में उनके गांव तक, उनके घर तक के लिए बाइक रैली की योजना थी। पुलिस प्रशासन के द्वारा बीच में ही युवाओं को रोक लिया गया, फिर उनको पीटा गया, मारा गया, लाठियों से, डंडों से, फिर उनको थाने ले जाया गया। ये कर रही है भाजपा की भजनलाल सरकार युवाओं के साथ। मतलब आप आवाज़ भी नहीं उठा सकते हो। आखिर क्या गुनाह है इन युवाओं का? आप आते ही पाँच हज़ार रोजगार छीन लेते हो, एक तरफ आप नौकरियां देने का वादा करते हो। क्या राजस्थान का युवा गूंगा बहरा है? नहीं भजनलाल जी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप खुद सुनिएगा युवा मित्र की आवाज़ से, युवा मित्र संघर्ष समिति की आवाज़ से। और ऐसी व्यवस्था, मतलब जैसे कोई कितना ही बड़ा मुजरिम आ रहा हो, इस तरह बेरी बैरिकेटिंग की गई, जैसे किसानों को रोक रहे हैं, जैसे इनको रोकने का प्रयास कर रहे हैं। देखिएगा, आप सब खुद सुनिएगा।
बोलो। नारा लगाओगे
आवाज दो। भजनलाल सरकार होश में आओ। होश में आओ, होश में आओ। हम हमारा हक मांगते नहीं किसी से भीख मांगते। हम हमारा हक मांगते नहीं किसी से भीख मांगते। आरवाईएम एकता जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारी एकता जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद।
साथियों, आप देख रहे हो कि हम शांतिपूर्ण तरीके से सीएम साहब के गांव से और भरतपुर उनके आवास तक बाइक रैली करना चाह रहे थे, एकदम गांधीवादी तरीके से, और सम्माननीय भजन लाल जी के माता पिता के चरणों में हम ज्ञापन देना चाह रहे थे। लेकिन आप देख रहे हो सरकार किस तरीके से इन बेरोजगारों के साथ अत्याचार करी है। हमारे भाइयों को जबरदस्ती मारा पीटा जा रहा है, उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई हैं और उनको थानों में बंद कर दिया गया है। लेकिन हम झुकने वाले नहीं है। अब हम फिर अटारी गांव जा रहे हैं। हमको मार दो, पीट दो, हम यहीं पे मर जाएंगे, लेकिन हम जाने वाले नहीं, झुकने वाले नहीं है। आप ये देख रहे हो ये सरसों के खेतों में हमको डूबना पड़ रहा है। ये कैसा लोकतंत्र है? ये कैसे संविधान में क्या किसी को अधिकार ही नहीं है? बाबा साहब अंबेडकर के संविधान में सभी को अधिकार है अपनी बात शासन के समक्ष रखने का। तो किस तरीके से अत्याचार हो रहा है? भारतीय जनता पार्टी सरकार कान खोल के सुन लो, ये लोकसभा चुनाव में भी ये आगे ये आवाज जाने वाली है कि आप किस तरीके से हम एक रोजगार मांग रहे हैं। अगर आपको राजीव गांधी नाम से दिक्कत है तो अटल युवा मित्र बना दो, लेकिन हमारे पेट पे लात मत मारो। सम्मानीय भजन लाल जी, हम निवेदन करने के लिए आए, लेकिन आप उस तरीके से हमारे साथ कुठाराघात करो जैसे पाकिस्तान से कोई आतंकवादी आया है। लेकिन अब झुकने वाले नहीं है। अब हम अटारी के गांव वालों के चरणों में जाके पड़ेंगे, हम रुकने वाले नहीं है। सभी भाइयों से निवेदन है पूरे राजस्थान के, समस्त सामाजिक कार्यकर्ता, सामाजिक संगठनों से कि ये किसान मजदूर के बेटे हैं, इनके संघर्ष की लड़ाई में साथ दो। ये हम एक नौकरी मांग रहे हैं, नौकरी के सिवा हमें कुछ नहीं है। हम किसी भी तरीके का कानून हाथ में नहीं ले रहे, स्टूडेंट है पढ़ने वाले, हम सिर्फ न्यायप्रिय और एकदम शांतिवादी, गांधीवादी तरीके से शांति रैली की हम मांग कर रहे थे, वो हमें को पूर्ण नहीं करने दी जा रही है। लेकिन हम अब पैदल यहाँ से जो है अटारी गांव में जा रहे हैं। सम्मानीय भजन लाल जी, आपसे निवेदन है कि इस तरीके का आप ये माहौल क्रिएट मत करिए। हम तो सिर्फ एक रोजगार मांग रहे हैं और इस तरीके से हम तिरपन दिन से हम शहीद स्मारक धरने पे बैठे थे, हमारा धैर्य जवाब दे गया है, हमारा भाई राजकुमार गुप्ता शहीद हो गया है और कितने राजकुमारों को मारना चाहते हो तो हम मर जाएंगे, क्योंकि बेरोजगारी बहुत बुरी होती है। वैसे मारने को आपने हमको रोडों पर भटकने के लिए छोड़ दिया है, तो भूखे प्यासे मर जाएंगे, लेकिन रोजगार हम लेके रहेंगे, अब झुकने वाले नहीं है। सभी साथी हमको ज्यादा से ज्यादा इस, इस न्यायप्रिय लड़ाई में साथ देने के लिए आवाज बुलंद करें।
ये देखो यहाँ पर किस प्रकार इंतजाम किया गया, जैसे कोई आतंकवादी आ रहे हो, पाकिस्तान से आ रहे हो। एक तरफ वहां पर किसानों की तरह जैसे बैरिकेटिंग की गई, उसी तरह राजस्थान के अंदर युवा अपने हक की लड़ाई लड़ने के लिए जा रहे हैं और इस प्रकार कर रहे हैं। तो सोचो आपके साथ क्या हो सकता है। ये सभी राजस्थान के युवाओं के लिए है कि भरतपुर में युवा मित्रों की बहाली के लिए निकाली जा रही रैली और रैली को देखते हुए मुख्यमंत्री आवास भरतपुर के पास किया गया अतिरिक्त पुलिस जाब्ता तैनात। कुछ देर में ही पहुंचेंगे युवा मित्र, जहां किया जाएगा प्रदर्शन। तो आपने सुना किस प्रकार राजस्थान के अंदर भाजपा की भजनलाल सरकार के द्वारा युवाओं के साथ इस प्रकार कुठाराघात किया जा रहा है। ये सभी के साथ है, एक के नहीं है। पर्सनली ये पाँच हजार नहीं है, इनके पीछे कितनी आवाज़ें दब चुकी है आपको पता है। ये तो अपना संघर्ष कर रहे हैं, इसलिए आपको थोड़े नजर आ रहे होंगे। बाकी इसके अलावा पांच धरने चल रहे हैं शहीद स्मारक पर, क्या पता है? बिल्कुल नहीं पता है। राजस्थान के युवाओं को जगना होगा, इनका साथ देना होगा, क्योंकि इनके साथ ही आपकी आवाज़ बुलंद होगी। जय हिंद।